इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे css बॉर्डर के और आउटलाइन के बारे में, ठीक है। तो नॉर्मली बॉर्डर के लिए प्रॉपर्टी होता है बॉर्डर, ठीक है। अगर हम कहीं पे बॉर्डर लगा रहे हैं तो नॉर्मली बॉर्डर लगा सकते हैं जिसमें तीन वैल्यू डाल सकते हैं। एक है उसकी चौड़ाई यानी विड्थ, तीसरा दूसरा स्टाइल और चौथा सॉरी तीसरा कलर। अगर आप तुम सिर्फ बॉर्डर लगाते हो तो बॉर्डर डैश विड्थ भी लगा सकते हो, जिसके बाद बॉर्डर डैश विड्थ के बाद तुम पिक्सल वगैरह वैल्यू डाल सकते हो, जैसे बीस पिक्सल का बॉर्डर। इसी तरीके से बॉर्डर डैश स्टाइल कॉलन, और इसमें बहुत सारे वैल्यू होते हैं, जैसे डॉटेड होता है, मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, और भी वैल्यूज़ हैं, डैशेड होता है, डबल होता है और ग्रूव होता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे वैल्यू होते हैं इस बॉर्डर के स्टाइल के। इसी तरीके से बॉर्डर का तुम कलर अलग कर सकते हो, उसके लिए लिखना होता है बॉर्डर कलर, तो ये कलर तुम रेड इस तरह से लिख सकते हो। और अगर किसी एक साइड बॉर्डर चाहिए, जैसे कि लेफ्ट साइड चाहिए या राइट साइड, तो बॉर्डर डैश लेफ्ट ऐसा वैल्यू लिख सकते हैं। और तीनों चीज़ विथ, उसका उसका स्टाइल, इसमें एक चीज़ एक स्टाइल छूट रहा है वो है सॉलिड। देखो सॉलिड, तो सॉलिड का मतलब होता है पूरा लाइन करके दिखाएंगे, कोई बात नहीं है। Red six border dash ready, left की जगह पे राइट हो सकता है, राइट uh, डाल सकते हैं, टॉप डाल सकते हैं, बॉटम डाल सकते हैं। और उसके बाद border dash radius, radius R A D I U S, radius से क्या होता है, कॉर्नर इसका कर्व कर सकते हैं। देखो हम करके दिखाते हैं इतना पहले प्रॉपर्टी। तो पहला है बॉर्डर, फिर है बॉर्डर विथ, फिर border style, border colour, left right के साथ अलग अलग, और बॉर्डर रेडियस। इसको करने के लिए हम यहाँ पे एक छोटा सा एक स्ट्रक्चर दिखाते हैं आपको। ये वेब स्ट्रक्चर वाला फोल्डर, इसको खाली कर देंगे। बार बार फोल्डर बनाएंगे तो डेस्कटॉप मेरा पूरा फुल हो जाएगा। तो इसके लिए ना हम क्या करेंगे, css वाला पूरा पूरा पेज खाली कर देते हैं और html वाला भी, ठीक है। तो नॉर्मली हम एक बॉक्स बनाते हैं जिसका नाम है बॉक्स, और इसमें हम लोग css देते हैं बॉक्स विथ, ये तो समझ में आ रहा है, ठीक है। तो तुम चार सौ हाइट चार सौ या तीन सौ जो भी तुमको देना है वो दे दो, बैकग्राउंड कलर का जो देना दे दो, कोई इशू नहीं है। लाइव करो, इतना बड़ा बॉक्स आ जाएगा। दिखाता हूँ, बॉक्स आएगा, उसमें बॉर्डर लगाना सीख रहे हैं हम लोग। ये बॉक्स है, इसमें बॉर्डर लगाना है चारों तरफ से, ठीक है। तो कैसे लगाएंगे, इसके लिए लगाना होगा आपको, सॉरी ये यहाँ पे क्या करना होगा आपको, बॉर्डर में इस तरह से लिखना है बॉर्डर, उसकी चौड़ाई कितनी होगी यानी विथ, बॉर्डर का भी चौड़ाई होगा तो उसमें दस पिक्सल लिख दिया। बॉर्डर का कलर क्या होगा, सॉरी बैकग्राउंड नहीं, बॉर्डर कलर, तो कौन सा कलर का बॉर्डर होगा, तो ब्लैक। बॉर्डर डैश स्टाइल, कौन से स्टाइल का बॉर्डर होगा, तो डॉटेड, डैशेड, डबल ग्रूव, जो भी आप चाहो लगा सकते हो। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, पहले सॉलिड देख लो क्या होता है। तो आउटपुट देखोगे तो तुमको साफ साफ नजर आएगा कि इसमें चारों तरफ से बॉर्डर लग गया। क्लियर है? तो बॉर्डर लग गया, वो ब्लैक कलर का जो तुमको दिख रहा है वो क्या है, बॉर्डर है। तुम किसी भी कलर का डाल सकते हो, कोई इशू नहीं है। आप यहाँ पे कोई भी कलर का नाम लिखेंगे उस कलर का बॉर्डर बन जाएगा। आप नोटिस करें येलो कलर का बॉर्डर आ गया। लेकिन एक बात बहुत इंपॉर्टेंट जानना है, वो समझो क्या, जब हम लोग बॉर्डर लगाते हैं तो हमारी चौड़ाई उतनी नहीं होती जितनी हम देते हैं। जैसे हम लोग चालीस चार सौ दिया, यहाँ दिया कितना, चार सौ। लेकिन हमारी बॉर्डर की अब जो विड्थ है ना, अब जो बॉर्डर की विड्थ है, ये विड्थ है, बॉर्डर लगाने के बाद वो हो गया चार सौ बीस। ऐसा क्यों हुआ? देखो इस कोने से दस पिक्सल का बॉर्डर लगा हुआ है और इस तरफ से भी दस पिक्सल का बॉर्डर लगा था, तो बॉर्डर की जो चौड़ाई हो गई वो कितनी हो गई, दस इधर दस इधर तो बीस हो गई, और चार सौ आपकी विड्थ यानी चौड़ाई। तो टोटल मिला के जो एरिया का एरिया हो गया वो हो गया चार सौ बीस का। नोटिस करने के लिए आप राइट क्लिक कर सकते हैं और इंस्पेक्ट पे क्लिक कर सकते हैं। जब आप कर्सर से सिलेक्ट करेंगे अपना बॉक्स तो नीचे दिखा देगा, देखो चार सौ उन्नीस पॉइंट दो इंटू तीन सौ उन्नीस पॉइंट दो आ रहा है, यानी लगभग दो बीस, लगभग बीस आ रहा है। तो इसका मतलब है कि विथ जब हम लोग डालते हैं और साथ में अगर बॉर्डर डालते हैं तो विथ प्लस बॉर्डर हो जाता है। ठीक है, बॉर्डर के साथ साथ विथ का एरिया भी जुड़ता है, ध्यान रखने वाली बात है। तो ये यहाँ पर जुड़ गया। अगर ये तीनों लाइन को तीनों लाइन को तुम चाहते हो एक ही लाइन में लिखें तो तुम एक साथ लिख सकते हो। देखो कैसे, सिर्फ बॉर्डर लिखना है आपको, ना विथ ना स्टाइल ना कलर। और उसके बाद आपको यहाँ पे विथ डाल देना है, फिर उसके बाद आप अपना स्टाइल डाल सकते हैं जो कि डॉटेड हो सकता है, और फिर कलर, तीनों एक ही साथ लिख सकते हो। तो तुम्हारा लाइन बचेगा, तीन लाइन का कोड एक ही लाइन में आ जाएगा। तो तुम देखो ये डॉटेड बॉर्डर है, डॉट डॉट करके आ रहा है। अगर तुम्हारा पिक्सल छोटा होता, बेसिकली तुम्हारा पिक्सल अगर पाँच पिक्सल का होता तो डॉट बहुत छोटे छोटे नजर आते, और अगर तुम्हारा पिक्सल बड़ा होगा तो वो वही चीज़ बड़ा बड़ा नजर आएगा। सिंपल है। तो ये डॉट्स है। इसी तरीके से डैशेड भी होता है, डैशेड, ठीक है। इसी तरह से ग्रूव भी होता है। ग्रूव थोड़ा थ्री डी आता है, इस कलर में ब्लैक में नहीं दिखेगा उतना, बट ग्रीन वगैरह लगाते हैं देखो दिखेगा, थ्री डी फ्रेम जैसा दिख रहा है। तो ये ग्रूव है। डबल का मतलब होता है जहाँ पे ग्रूव लिखा वहाँ पे डबल लिख सकते हैं, तो डबल का मतलब होता है दो लाइन, दो लाइन का बॉर्डर। तो ये नॉर्मली पिक्सल ज़्यादा है इसलिए ऐसा दिख रहा है, आप नोटिस कर सकते हैं दो लाइन का बॉर्डर आया है, आया ना। तो हम लोग इस तरीके का बॉर्डर बना सकते हैं। और बॉर्डर किसी एक एक साइड भी दे सकते हैं, जैसे बॉर्डर डैश लेफ्ट, तो अब बॉर्डर सिर्फ लेफ्ट साइड में है, देखो यहाँ, और कहीं बॉर्डर है नहीं, तो बॉर्डर डैश टॉप लिख सकते हैं। तो पता ये चला, हो सकता है कि अलग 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 डायरेक्शन में अलग अलग design वाला अलग अलग design वाला भी डाल सकते हैं और अलग अलग कलर वाले भी डाल सकते हैं। देखो इस बार हम कलर जो है चूज़ कर रहे हैं वो है ब्लू। देखो तो पता ये चला चार, सॉरी इसमें देखो सब जगह टॉप ही लिखा हुआ है, तो ये लेफ्ट साइड के लिए और ये राइट साइड के लिए और ये बॉटम के लिए। देखो कितना अलग हो गया, ओ ओ छूट रहा है। देखो तो इस साइड हो गया डॉटेड, ऊपर हो गया डबल, इधर डैशेड और इधर सॉलिड। सॉलिड मतलब पूरा लाइन, ठीक है। तो हम लोग है ना अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग बॉर्डर लगा सकते हैं। अब आते हैं हम लोग बात करेंगे बॉर्डर रेडियस के बारे में, वो क्या होता है वो देखो। बॉर्डर रेडियस एक्चुअल में बॉर्डर को कम करने के लिए या उसके कॉर्नर को घुमाने के लिए, कर्व करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। देखो इसके बॉर्डर में कर्विंग दिख रहा है तुमको, बॉर्डर का कोना खत्म हो गया, अब यहाँ पे कपड़ा वपड़ा नहीं फटेगा, है ना। तो बेसिकली यहाँ पे दो सौ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एकदम ओवल शेप जैसा हो गया। अब इसको अगर परसेंटेज में करोगे तो सर्कल भी बना सकते हो, बट शर्त ये है सर्कल तभी बनेगा जब हाइट विड्थ बराबर होगा, क्योंकि स्क्वायर से सर्कल बन सकता है। देखो बन गया, बना। तो जब तुम्हारा विड्थ और हाइट दोनों बराबर होगा, अब परसेंटेज तुम लगा दो बॉर्डर रेडियस फिफ्टी परसेंट, तो हो गया। मैथमेटिकली क्या हो जाएगा, वो सर्कल हो जाएगा, है ना। तो बेसिकली बॉर्डर रेडियस का इस्तेमाल किया जाता है कई चीज़ों में, देख सकते हैं आप। यह है बॉर्डर का कमाल। इसी तरीके से आउटलाइन भी होता है, जो आपको नोट करना है कॉपी में, वो है इसका next topic C S S outline. Outline क्या होता है? आउटलाइन बॉर्डर और आउटलाइन दोनों सेम होता है, सेम टू सेम। लेकिन आपको ध्यान रखना है इस बात का कि बॉर्डर में जब हम लोग लगाते हैं तो उससे चौड़ाई बढ़ता है, लेकिन आउटलाइन से चौड़ाई नहीं बढ़ता है। देखो बॉर्डर और आउटलाइन दोनों का प्रॉपर्टी भी सेम है, जहाँ जहाँ बॉर्डर लिख रहे थे वहाँ वहाँ सिर्फ आउटलाइन लिखना और कुछ नहीं करना। देखो जहाँ बॉर्डर लिख रहे थे वहाँ पे आउटलाइन लिखना, बाकी सारी चीज़ें सेम है, सारी चीज़ें सेम है। ये देखो ये सारे कोड, सारे तरीके सब सेम, ये इस तरह से, बस उसमें नहीं होता तो बॉर्डर रेडियस, ये आउटलाइन रेडियस करके कुछ नहीं आता है, ठीक है। तो ये हटा देते हैं। देखो तो ये आउटलाइन का पूरा प्रॉपर्टी है। आउटलाइन और बॉर्डर में बस एक ही चीज़ का अंतर है, वो है विड्थ का। देखो ध्यान से, फिर से हम दिखा देते हैं। यहाँ पे समझ लो एक बारीकी बारीक सी चीज़ है। जैसे हम लोग चार सौ बाई चार सौ दे दिए और हमारा बॉर्डर विड्थ वगैरह है लगभग लगभग ये वाला कोड को अनेबल कर देते हैं, तो कितना विड्थ हो गया चौड़ाई में दस पिक्सल। तो मेरा जो विड्थ बढ़ेगा वो होगा चार सौ बीस, है ना, लगभग चार सौ बीस देख सकते हो तुम। देखो चार सौ बीस हो गया लगभग, तो चार सौ बीस के आसपास है। लेकिन जब हम इसी काम को आउटलाइन से करवाएंगे, बॉर्डर से नहीं करवाएंगे, किससे कराएंगे, आउटलाइन से कराएंगे, तो काम तो सेम होगा लेकिन मेरी चौड़ाई नहीं बढ़ेगी। देखो मैं देखो वापस देखो चार सौ बाई चार सौ, यानी अपने जो विड्थ का एरिया है उसी के अंदर ही बॉर्डर लग गया है, बाहर बॉर्डर नहीं लगा है। आउटलाइन होता है एरिया के अंदर, अब बॉर्डर होता है एरिया से बाहर, इसीलिए उसका विड्थ बढ़ जाता है। बस इतना ही अंतर है। इस इस टॉपिक को करके देख लो और यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि इसका नोट्स बना सके। और एग्जाम्पल के लिए आप ये जो मेरा प्रोजेक्ट है इसको प्रैक्टिस कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।